ओम शांति।
देखो, हम सभी को नेचुरल योगी बनना है, फिर भी हमें कहीं ना कहीं ऐसे समाधि वाला योग भी करना है, लेकिन उसके बाद उठने के बाद हम फिर वैसे ही हो जाते हैं जैसे थे। तो हर घड़ी याद नहीं रहता ना कि इस समय Baba क्या कहते हैं। चाहे आप कोई भी कर्म करते हो, उस कर्म के प्रति भी डायरेक्शन दी गई है। हर कर्म के लिए बताया गया है कि आपको वो कर्म कैसे करना चाहिए, तो हमें याद नहीं रहता। जब ये कभी बातें आती हैं तो ये Murli के पॉइंट्स भूल जाती हैं, हम बहाव में बह जाते हैं, फिर अपने कोई तर्क देते हैं कि हमने तो कुछ नहीं किया। हम अपने को खुद ही बचाते हैं और खुद ही फंसाते हैं और फिर कहते हैं कि Baba ये देखो माया क्या कर रही है, फिर दोष माया पे लगाते हैं। कहीं ना कहीं डायरेक्शन फॉलो ना करने का कारण तो मैं खुद ही हूं ना आत्मा। नहीं सुनते ठीक ढंग से, नहीं समझते ठीक ढंग से, इसलिए फंसे फंसे से रहते हैं। वंडर है, सब कुछ पता है फिर भी इस बवंडर में फंसे हुए हैं। मालूम है कि भगवान क्या कह रहे हैं, कैसे निकलना है, कैसे संभलना है। तो aaj ki murli को बहुत अटेंशन से पढ़ना भी, सुनना भी और पूरा हफ्ता इसको रिपीट करना, क्योंकि ये जो तीन बीमारियां हैं ना, ये स्व उन्नति तो बिल्कुल नहीं करने देती। और अगर स्व उन्नति ही नहीं हुई है तो फिर Baba के पास जो रजिस्टर है मेरा, उसमें मेरे नंबर कितने लगे होंगे। बस इतना सोच लेना कि Baba अगर मेरी तरफ देखेगा तो मुझे कितने नंबर देगा, मेरी एक्टिविटी Baba को खुश कर रही है या नहीं कर रही है, वहां से देख लेना। तर्क देने की जरूरत नहीं है, आपकी खुशी, आपकी चलन, आपका चेहरा सब शो करता है। Baba को कुछ और जानने की जरूरत नहीं पड़ती। Baba जानता है कि कितना ये श्रीमत पर चलता है, कितना मन मत पर मत ऐड करता है, जिसकी वजह से इसकी अवस्था हल्की नहीं रहती है, भारी भारी रहता है। ये हर बात में नेगेटिव हो जाता है, कोई बात सीधी सादी भी होएगी उसमें भी उल्टा उठा लेता है। तो ये किस चीज़ की निशानी है? अटेंशन ना देने की निशानी है ये सारी। तो ये Murli पर आप बारंबार अटेंशन देना, तो इस हफ्ते इसका टेस्ट भी लेंगे। बार बार पढ़ना, बार बार सुनना, बार बार देखना, कहाँ गड़बड़ है, क्यों मेरी प्राप्ति आगे बढ़ने की बजाय पीछे या तो रुक जाती है या पीछे आ जाती है, चक्कर क्या है? कुछ तो मैंने सुन लिया है, कुछ तो मैंने इकट्ठा कर लिया है। क्योंकि जब Baba के बनते हैं हम बिल्कुल पतित होते हैं, फिर भी बाप का ही सुनते हैं, किसी का नहीं सुनते, हमें किसी पे भरोसा भी नहीं होता। लेकिन धीरे धीरे हम देखते हैं कि अरे सारे हमारी तरह ही हैं, ऐसे ही हैं। तो चाहे पंद्रह साल का हो, चाहे कोई बीस साल का, पचास साल का हो ज्ञान में, तो उसको भी ऐसे समझ लेते हैं हमारी तरह ही है। अरे उसका खाता Baba के पास है, उसकी हो सकता है छोटी छोटी भूलें हो जो तुम देख रहे हो, वो तो सेकंड में बदल जाएगा। क्योंकि जिस घड़ी उसको एहसास हुआ उस घड़ी उसने पश्चाताप अंदर से कर लेना, उसका परिवर्तन हो जाना। हमारा क्या बनेगा? वो तो पचास साल से तपस्या कर रहा था, कुछ ही समय पहले उसको एक कोई संस्कार इमर्ज हो गया था और उसी के वो संस्कार देखने के चक्कर में मैंने सोचा पचास साल वाला भी वैसा है, मैं भी वैसा हूँ, कोई फर्क ही नहीं है। उसको तो रियलाइजेशन पांच मिनट में भी हो सकती है, और मैंने जो पचास साल वाले का देखा कोई बुराई, मेरे क्या होगा, मैंने तो अपनी तपस्या भी नहीं कर रखी पचास साल की। तो इसीलिए जो Baba मुरलियों में कहते हैं इसको प्रैक्टिकल कीजिए, तब लास्ट सोफा जा सकते हैं। कोई ऐसे सोचे कि मैं आया एक साल में मैं आगे जा सकता हूँ, उसकी अवस्था आगे उसको लेके जाएगी, कोई और नहीं।